दोस्तो अभी तक मैं जो UPRB, UNL के जो तीन वीडियो अपलोड कर चुका हूँ जिसमें 75 कुश्चन हो गए हैं तो इसके आगे मैं आज जो वीडियो बना रहा हूँ वो 76 से लेके 100 तक के कुश्चन में आज बताऊँगा तो यदि दोस्तो आप हमारे चैनल पनाये हों तो हमा 25 कुश्चन यह पढ़ सकते हैं तो हम आज 25 कुश्चन स्टार्ट करते हैं आज के हमारे जो 25 कुश्चन है यह कुश्चन में पहला कुश्चन जो रहेगा वो 76 नंबर का कुश्चन रहेगा हमारा की 76 नंबर से लेके 100 नंबर तक के कुश्चन रहेंगे तो हम स्टार्ट करत इसमें दिया है इसमें ये उपर पढ़ना पड़ेगा हमें match the column choose the answer answer with the help of given codes तो हमें ये match कराना है ABCD चार कोड़ दिये गए हैं ABCD चार कोड़ दिये गए हैं तो पहला नमबर का जो option है वो stop bulb दिया है तो दोस्तो stop bulb का जो उप्योग किया जाता है stop bulb से हम जो बहाव होता है उसको stop करते हैं तो इसमें आप देख लिजिए पहला option जो दिया गया है पहला option उसमें दिया है इना gas pipeline to sink the water इसको तीजरा है to release access pressure लास्ट वाले में दिया है to stop flow of steam of water तो इसमें stop दिया गया है आप देख सकते हैं कि जो हमारा stop bulb है वो stop ही करेगा जो stop bulb होता है वो stop करेगा तो इयका हम फोर्ट answer में match कराएंगे देख लिजिए इसमें इयका हम जो match कराएंगे इयका हम match कराएंगे फोर्ट वाले में तो इसमें में में देख लेते हैं कौनसे में क्या तिखा रहा है देख लिए इसमें जो हमारे option दिये गए है किस स्बुछल्ट ऑप्ष्ट ऑफ्षनेगां थी झ Albert में है five shows which highways 6 Puisrid holistic प्रेश थें थर्ड ऑफ्षन में हमए कड्टू है इसने हमारा तोड़ा अंसर जो है right answer हो जाता यदि A का 4 B option में भी दिया होता है तो हमें अब हमें यह देखना पड़ता कि यदि दो option में एका 4 दिया होता एधर भी दिया होता और एधर भी दिया होता तो फिर हमें B को match कराना पड़ता कि B का कौन सा अंसर सही है लेकिन एधर पर हमारी समस्या solve हो तो इसलिए हमारा एका 4 एक में ही दिया है एका 4 stop to flow stop of flow of steam and water तो यह जो है stop bulk of review stop करने के लिए किया जाता है इसलिए हमारा first answer हो जाएगा इसका second question जो है यह हिंदी में दिया है इसका इंगलिस का 77 question है वो है इना circular pitch और इस पर gear is 16 mm तो दोस्तों जो इसमें जो circular pitch है gear का question है यह circular pitch CP जो होता है यह है 16 mm circular pitch 16 mm में इसकी बाद है pitch circle diameter जो है वो है 480 mm पिस circle डाया जो PD है तो PD की value है 480 mm तो हमें इसमें निकाल ला है in find of the teeth हमें teeth की संक्या निकाल ली है तो इसका जो सूतर होता है तो इस सूतर तो में थोड़ा याद करना पड़ेगा कि पिस circle डाया बराबर जो तो सूतर होता है PD बर लाबर पिस circle का अब्यास बराबर होता है circular pitch बटे दातों की संक्या यह सूतर होता है यह वह संक्या निकाना पड़ेगा तो हमें क्या क्या दिया मित ऐस तीन चीज हैं में का अमान रखना हैं तो你們 4 चार सो असी था पिस सर्कल कड़ाया तो पिस सर्कल की डाया की जगह हम रखेंगे कितना चार सो असी रखेंगे और बराबर में जाके सर्कुलर पीछ हमारा कितना था सर्कुलर पीछ सर्कुलर पीछ सिक्स्टीन अमेम तो हमारा सर्कुलर पीछ था वो सिक्स्टीन अमेम था औ इस हिसाब से मिसको इसमें हमारा इसमें हमारा इसमें हमारा फॉर्मूला में मिश्टिक हो रहा है कहीं ना कहीं सर्कुलर पिच स्वरी ये मिश्टिक हमारा हो गया फॉर्मूला में मिश्टिक है मैं दुबारा से इसको बता देता हूँ कहीं ना कहीं फॉर्मूला में मिश्टिक हो रहा था तो ये मैं दुबारा से बता देता हूँ सर्कुलर पिछ सर्कुलर पिछ उल्टा लिग गया था सर्कुलर पिछ बराबर होता है पिछ डाया बटे दांतों की संख्या ये सूत्र होता है सर्कुलर पिछ बराबर होता है पिछ डाया बटे दांतों की संख्या तो सर्कुलर पिछ जो हमारा वो 16 mm जो पिछ डाया है पिछ डाया है हमारा कितना 480 480 सी धा रखेंगे और दातों की संख्या हम नीचे रखेंगे तो जब हमारा ये कैची गुड़ा होगा तो हमारा ये कैची गुड़ा होने पर n हमारा जो होगा वो इधर पहुच जाएगा और 16 हमारा इधर आ जाएगा तो हमारा n बराबर जो निकलेगा वो n बराबर निकलेगा 480 बटे 16 हम 16 का इसमें डिवाइट करेंगे 16 से इसको काटेंगे तो हमारा 30 आ जाएगा तो हमारा ये 30 आंसर जो है सही आंसर हो जाएगा लेकिन इसके लिए जो मिश्टेक हुआ था उसको आप सुधार लेजिए सही फॉर्मूला यह मैंने सर्किल कर दिया circular pitch बराबर होता है pitch डाया बटे दातों की संख्या circular pitch cp cp बराबर pd बटे n होता है यह बहुत important question है इस से आप circular pitch भी निकाल सकते हो pitch डाया भी निकाल सकते हो और दातों की संख्या भी निकाल सकते हो लेकिन formula में mistake नहीं होना चाहिए तो द्यान से इसको आप note कर लेजी इसके अगला question है कौन सा एक stud का प्रकार नहीं है हमें एक stud का प्रकार बताना है का कौन सा एक stud का प्रकार नहीं में English में तोड़ा देखूँगा which one is not a type of stud कौन stud नहीं है which not is a type of stud तो दोस्तों stud का आपको समझना पड़ेगा जो हमारा stud होता है stud में जो है किनारों पर चोड़ियां रहती है वो पीच में थोड़ा सा भाग plan रखा जाता है पर दूसरे किनारे पर चोड़ियां होती है तो इसमें हमें stud बताना है तो इसमें जो दिया गया सेट इस्क्रू, कैप इस्क्रू, मसीन इस्क्रू तो दोस्तों जो प्लैन भाग है जो जो इस्क्रू होता है इस्क्रू में हैड के पास नीचे थोड़ा सा प्लैन भाग होता है और आप चाहो तो इसको यह समझ सकते हो को जो इस्क्रू रहता है इस्क्रू में हम जो है दूसर मिलता है उसमें चुडी-दार यह प्रकार का रोड रहती है वह इसकूड रहता है जो बोल्ड होता है बोल्ट में नट का इस्तिमाल हम उप्योग करते हैं तो इस तरीके से इसका जो इस्टर் होगा कर्वेधा इस्टर् प्रकार का जो है इस्थाई फासनर होता है तो पहला अंसर भी मेरे तरीके से सही होना चाहिए इस्थाई फास्टनर को जोड़ते समय जोड़ वकार दोनों छतिग्रिस्थ हो जाते हैं तो ये सही बात है तो यह अपना आंसर नहीं होगा हमें गलत बात को डूनना है तो जो दूसरे नमबर पे लिखा है इसलिए आंसर नहीं होगा कौकिंग टूल एक छेनी होती है दोस्ति जो कौकिंग टूल होता है वो छेनी नहीं होता है तो ये भी गलत बात लिखा है ये भी बात सही हो जाएगा बुल्टिक आइस्थाई फासनर ये भी सही बात है इसलिए हमारा आंसर नहीं होगा हमारे आंसर दो हो सकते हैं रिविट एक आइस्थाई फासनर है ये भी गलत बात लिखी है cooking tool एक छेहनी होती है ये भी गलत बात लिखी है तो इसमें अब हमें ये देखना पड़ेगा जो हमारा रिविट होता है वो आइस्थाई नहीं होता है रिविट जो हमारा होता है या तो हो सकता है इस्थाई या हो सकता है अर्द इस्थाई रिविट आइस्थाई नहीं होता है आइस्थाई का मतलब होता है उसको हम जब चाहिए निकाल सकते हैं जब चाहिए लगा सकते हैं तो दोज़ एक जामनर ने जो है इसको तो दोनों गलत आंसर इसमें दियेगा फर्स्ट थार इसमें थर्ड आंसर सही गिया है इस तरीकी की समस्य आएगी इस तरीकों को आपको अपनी हिसाब से कुश्चन को लगाना पड़ेगा तो रिविट वाला कुश्चन भी गलत है इसलिए वो भी सही हो जाएगा कोकिंग तूल छेनी नहीं है यह भी गलत है इसलिए यह भी सही हो जाएगा तो दो अंसर इसमें सही हो रहे है इसका नेक्स कुश्चन है एकल और डवल दागे के लिए 14.5 डिग्री दवा कॉण पर फीड पईया के चेहरे चोड़ाई क्या है जिसका परिपत्रचित चवदा है इसको थोड़ा इंगलिस हमें पढ़ना पड़ेगा वाट इज दा फीस बिट और वर्म भील एट है 14.5 डिग्री प्रैसर एंगल ओफ है सिंगल एंड डवल थ्रेड इफ सर्कुलर पिच हमें इसका सर्कुलर पिच निकालना है तो सर्कुलर पिच निकालने के लिए इसके सर्कुलर पिच हमें निकालना पड़ेगा तो इसमें जो डिग्री दिया है ये 14.5 डिग्री पर दिया है 14.5 डिग्री पर हमें निकालने के लिए इसके लिए degree और circular pitch दिया है CP तो अभी आपी हमने circular pitch का formula बताया था तो वो बताया था पिछ डाया हो दातों की संख्या से तो इसमें जो अगर आप चाहो तो इसका आप degree से निकाल सकते हो नहीं तो चाहो तो इसका सीधी आप answer याद कर सकते हो क्योंकि इसमें अगर हम इसका calculation करेंगे तो इसका जो circular pitch का जो सूत्र लगता है वो टेंटी जासे लगेगा तो टेंटी साथ से आपको degree की value में भी दिक्कत हो जाएगी तो 630 बटी 11 से आप कर सकते हो लेकिन आप चाहो तो इसका direct answer आप चाहो तो याद कर सकते हो यदि इसका जो circular pitch 14 mm आएगा तो 14 mm के हिसाब से इसका जो जो यह हमें find करना था इसका बिट्स बर्म गयर की जो चोड़ाई याद करने थी यह चोड़ाई याद करने के लिए हम इसका answer चाहे तो याद कर सकते हैं कि 49 mm इसका circular pitch हो जाएगा इसका नेक्स कुश्चन नेक्स कुश्चन है कि बेरिंग यूजड इयर क्राफ्ट इयर क्राफ्ट जो होता है हमारे हवाई जाज होता है उसमें कौन सी बेरिंग करते हैं तो दोस्त इसके लिए हम निडिल बेरिंग या स्वी निमा बेरिंग करते हैं स्वी निमा बेरिंग का साधान का फुटिश टेप बेरेंग का विग बर्टिकल साट पर किया जाता है इसको नेक्स कोशन है नेक्स कोशन एक केंद्री खराद में कटिंग वजार को प्रविशित किया जाता है ये केंद्री खराद है मतलब की सेंटर लेट है उसके सेंटर लेट जो होता है कटिंग वजार को कैसे प्रवेसित करते हैं तो इसके लिए हमें पहले थोड़ा सा प्रवेसित करने का हिंदी में देखना पड़ेगा Centralalet कर्टिंग टूल इजफीड फेर इन डारेफेरेंस अफ दा लेथ अक्सेज हमें इसमें जो हमारा लेथ मसीन रहता है यालियत मसीन मान लिजियेhd सेंटर लेत है तो में करोस में प्रॉश ड्यूर्फ tut उसल्वर यालियत में कब ऑन संव और करोस में करोस में दें, cross में ही दें इसको समय से ऐसे, कभी कभार इसको डिग्री में भी टूल को फेट किया जाता है, जहां में कभी टेपर, टर्निंग को अगरा करनी होती है, तो हम इसमें डिग्री में भी इसको यूज कर सकते हैं, इसका next question है हमारा 83 question, इसमें से कौन सा एक ice thigh new bolt है, ice thigh new bolt, ice thigh new bolt का मतलब होता है, foundation bolt, ऐसा foundation bolt की जिसको हम निकाल सकते हैं, तो दोस्त जो foundation bolt होते हैं, वो इस्ता ही रहते हैं, लेकिन कई foundation bolt को हम निकाल भी सकते हैं, तो इसमें से मैं English नाम में आपको दिखा देता हूँ, कौन से foundation bolt है, who bolt है, rag bolt है, तो दोस्त जो यह bolt रहते हैं, इसमें इक levis volt होता है, levis volt अच्छे हम कैसे याद रागेंगे, levis volt जो होता है, आप ये सारेppt जो उपर वाले दिये गए हैं, इन सारेikat उपर ऐकर वोल्टों गिल्लेपटि में लग जाएंगे, तो उनकों निकाल नहीं सकते हैं, levis bolt को निकाल सकते हैं, लेवस बोल्ट जो इस तरीके का होता है मैं बना के आपको दिखा देता हूं लेवस बोल्ट इस तरीके का रहता है इस तरीके का तो इस पर चावी लगाई जाती है इतर पर चावी को लगा देते हैं तो चावी लगाने से क्या होता है इस तरीके से एक पाउंटेशन रहता है इस चाबी को निकाल देते हैं तो हमारी इस बोल्ट को जगह मिल जाती है बगल में तो इस बोल्ट को हम निकाल सकते हैं अब इसको कैसे याद रखेंगे इसको थोड़ा अंग्रीज नाम से याद रखेंगे इसलिए इसका नाम होगा लेपिस भूल्ट इसका अगला कुश्चन है इसमें हमें यह बताना है कि इसमें से कौन सा कथन है इसमें मैं इंगलिज में देख लेता हूं इसमें लेका इस्टेटमेंट में टेपर टेपर एज कौटर बोल्ट के लिए एक बटे अरतालेश इंच से तक प्रचलन करता है मैंने कि कौटर बोल्ट जो होता है उसमें टेपर जो होता है एक बटे 24 इंच तक पहुंचता है कौटर बोल्ट का टेपर एक बटे 8 इंच तक बढ़ाया जा सकता है तो दोस्ट इसमें जो quarter का टीपर होता है quarter का टीपर एक बटी 24 इंच नहीं होता है आपको मालूम होगा quarter का टीपर जो होता है वो एक बटी 50 इंच के आसपास होता है quarter जो होती है यह बटी 50 इंच का टीपर होता है quarter में तो दोछ इसमें जो लिखा हुगा है कि 24ा क्या उन्च से होता है तो यह गलति लिखा हुगा है तो यह चॉविस से नहीं होता है ुटर में ओटेपर गश्या कि अन्ट पैपर होता है तो पहला स्टेट्मेंट को थे पंषूबंगत chemical है तो उस इसका तीजरे में क्या दिया है कि एक वदू दोनों सही तो नहीं है मैंने पहले आपको बता दिया कि वट पचास इंच का टेपर होता है दोनों कलत नहीं है इसलिए इसका जो है इसका नैस समय हजां और यह सघ्याध में लिए थो तो ट्रयांगूलर में बनाना पड़े आपको अपता है आपको समझना चाहिए तो इसका दो है second answer जो है right answer हो जाएगा toxic 1000 जो पहला वाला होता है ये हमारा mandatory में होता है सर्किल वाला इसका ये information में होता है इसका ये इक वाद ट्रेंगूलर में बना हुआ है ये bomb bespote का रहता है जो इसमें ये है जो यह वाला जो खतरा होता है यह रहता है कहीं पर कोई भी laser beam या कोई भी बिसफुट वाला खतरा होता है तो यह बिसफुट वाला खतरा भी warning में आता है लेकिन toxic हजाट second option इसका सही answer होगा इसके बाद जहर की खदरे को दिखाने के लिए इनमें कौन सा संक्यत होता है तो जहर की खदरे के लिए मैंने बता दिया second answer हिंदियों पड़ रहा था इसके बाद अगला question जो है सही होजर में set seeds तीन seeds होते हैं यह बताया जा रहा combination set का combination set होता है इसमें 3 होते है square head, center head और protector है तो इसमें हमें match कराना है कौन सा क्या कार करता है में match करा रहेता हूँ सबसे पहले square head square head में match कराता हूँ square head जो होता है 90 degree और 45 degree कर रहता है वो जाच करता है तो दोस्त इसको मापता नहीं है यह गलत लिखा हुआ यह केबल जाच करता है बेला कार का केंद नकालना तो दोस्त यह कि center head यह center head नकाला चानदा जो होता है answer एक degree तक तक करता है तो हमारा जो है B का answer 3 लोको सही है और C का answer 2 सही है तो देख लीजिए इसमें कौनसा answer match कर रहा है इसमें जो हमारा answer match कर रहा C का 2 बी का 3 तो C का 2 हमारा पहले में ही दिया है राइट आंसर इसलिए पहला दूसरे में भी दिया है लेकर B का 3 इसमें नहीं दिया है B का 3 पहले में दिया है इसलिए हमारा पहला आंसर जो है राइट आंसर हो जाएगा आप ये दो को मेच करा के देख सकते हो पूरे मेच कराने की दरूरत नहीं है इसलिए पहला आंसर आपका सही आंसर हो जाएगा कोई दो मेच कर जाएंगे तो दो सही अमंदाजा इसमें लगा सकते हैं इसको अगला डिरेवल को ऐसे मूँग पर ऐसे 90 डिग्री में बढ़ा कर देता है यह किसलिए बढ़ा जाता है ताकि एक एलन इसक्रू जो है उसमें बैट जाता है तो हमारा जो काउंटर बोर्ड डिल है यह पहले ही में इसकर एलन इसक्रू का सीज इस बैठालने के लिए उप्योग किया जाता है तो इसमें हम एलन इसक्रू के कोई option देख लेते हैं यह का बन दिया है और किसी आंसर में यह का बन नहीं दिया है तो आप एक ही मेंच करा के कि कि अंदा जहँ आप लागा सकते हो कि जो एक बनसे बोर्स और किसी में यह का बन दिया है भाशन कहुंत में जरूप nive जरूबलान कोई है क्योंगी एक अबंच होई एक ऑप्शन में है इसका नेक्स कुश्चन जो हमारा है इसमें भी मिलान करना है एकल सिंगल कट फाइल रेस्ट कट फाइल और यूगम कट फाइल तो दोस्त जो हमारी रेस्ट कट फाइल होती है इसका हमें मालूम है रेस्टक फाइल कोप्यूब करते हैं लकड़ी के लिए तो दोस्ति निसमें लकड़ी के लिए दिया है तो विआरा जो B-क ओठरी किसा में किस ओप्सन में दिया हैं तो दोस्तों B-क तरी दिया है यह 2 option में दिया है तो इसमारी समझ से खड़ी हो जाए Uजाएगी बी का थिरी तो हमारे ये option फर्स्ट option भी सही हो सकता है चोधा option भी सही हो सकता है अब हम match कराएंगे कोई दूसरा option या तो C match कराएंगे या B match कराएंगे अब single cut file जो होती है अब A में option में करते हैं अधिक्तम रेदी करण कारों सामन कारों ही तू द्रण सपात के लिए हाड मटेल के लिए दोस्ते हाड मटेल के लिए इसका उपयोग नहीं करते हैं हम-शौट मटेल के लिए तो देख लिते हैं येका 1 तो येका 1 किस में दिखा रहा है येका द्रण इसपात के रेति करन हे तु द्रण इसपात को थोड़ा हम Уचly हमें इंगलिज में देखना पड़ेगा इसमें दे रहा है फोर, filling hard material for maximum filing इसका जो है फास्ट आंसर राइट आंसर होगा इसका नेस्ट कोश्टन है जो हाई स्पीड इस्टील होता है दोस्त हाई स्पीड इस्टील में टंगस्टन क्रोमियम और वेनिडियम रहते हैं जो टंगस्टन होता है डबलू टंगस्टन का मत्र होता है अठारा परसंट क्रोमियम की जो मत्र होती है चार परसंट और वेनिड पर्शंट तो इसलिए हमारा जो है सेकंड आंसर सही अंसर इसमें 18% और एक 1441 का भी होता है 1441 टंगस्टन 14% पर्शंट पर्शंट क्रोमियम 4% और यह 184,182,22 पर्षंट 4% तो एक पर्षंट वाला भी होता है तो इसमें चाहो तो तीन तरीके से भी हमारा हाई speed steel बन सकता है इसका next question है लोो इलोय steel के लिए हम temperature रखते हैं यह अलोय की मात्रा कम मिलाई गही है तो दोड़ा सा जल्दी गरब हो जाता है जिसमें इलोय कम होने की वजाए से जिसमें कम इलोय होता है वो थोड़ा सा थेरा सोसे कम पर गरम हुगा यसा हमरा माइलल इस्टील में खेिसे कमपर गरम हों को थोड़ा psychology कर देते हैं तो थोड़ा घैरा सो पर गरम हो जाएगा JAKS हाई इलोय को गरम कर देंगे तो वो हमारा साड़े 900 पर भी गरम हो जाएगा तो हमारा जो मीडियम टाइप का है लोई इलोय है मतलब कि इसमें इलोय की मात्रा जादा नहीं है तो यह 1100 इसमें फोर्जिंग कर देते हैं क्योंकि यह प्लास्टिक वष्था तक आ जाता है ग्यारासो डिग्री पर यदि हाय लोई होगा तो इसका आंसर पे 900 इसके बाद नेक्स कुशन है इसमें मैचिंग कराना है यह संसी को हम टॉंग कहते हैं इस टॉंग को मैच कराना है कि कौन सा कारे करेंगी तो देखें इसमें जो है होलो टेंग राइट एंगल टॉंग फ्लेट टॉंग दिया गया है जैसे यह दिया गया है जो हमारा फ्लाट टॉंग चोथे का अंसर मेंच करेगा, जो चोथे का अंसर मेंच कराना है, तो जो सपाट टॉंग है, फ्लाट टॉंग है, तो फ्लाट टॉंग जो चोथे नंबर का अंसर मेंच कर रहा है, बी नंबर में, तो चोथे नंबर का अंसर जो है, बी नंबर मेंच कर रहा है तो चौथे का B देखेंगे यदि एक ही option में चौथे का B होगा तो हम और यह answer सही कर देगे यदि चौथे का B दो option में होगा तो फिर हमें दूसरा match कराना पड़ेगा तो देख लेते हैं चौथे का B नहीं नहीं इसमें देखते हैं फ्लैट मग चौथे का B यह पहली उप्सण में देख लीज़े आप बहुत ही important question देख लीजिए चौथे का B चार का B एक ही option में दिया है और ना तो इसमें दिया ना इसमें दिया और ना इसमें दिया है तो इसलिए हमें और match कराने की ज़रूरत नहीं इसलिए हमारा first answer सही answer हो जाएगा यदि चोथे का B किसी दूसरे option में होता तो हम और एक option छिसलिए जो हमें आता हूँ पता होही मैच कर लेंगे जो आप जरूरर जरूरर मैचिंग सभी कर सकते L बराबर L जो लंबाई होती है वो प्लेट की मुटाई थेकनेस प्लस 0.8 इंट्व डी होता है हमारा यह होता है counter sink रिट के लिए देख लीजिए इसमें कहीं दिया है दो स्थ में 0.8 तो कहीं नहीं दिया है लेकिन इसमें 0.6 दिया है तो 0.6 से ही हम इसको लगाएं क्योंकि 0 0.8 हमारे पास अंसर नहीं है नेक्स कुश्चन जो है बीस मिली मेटर मोटी प्लेट में पांट छिद्र करने यह तु लगा समय क्या होगा जब डिल का प्यास 10 जोठना पड़ेगी तो दोफ तो 10 mm का होगा होगे जो दिल का इशे पास 10 को जो महारा होगे समय प्लैट की कोन चाहिए पतंड काई का निकालना पड़ेगी लगा प्लेट की मुटाइ एम-AN तो हमें इसका फीड इन्टू आर्पियम इसमें लगाना पड़ेगा ऐल प्लस nossaua यह वी और श्की 32 हो जाएगा पहल हमें इसको लखना पड़ेगा तो हमें करना हें प्लस भी ऐल फीड़ दोटिर वेल पॉन्ट2 है आर्पियम में दोस्त निकालना पड़ेंगे आर्पियम कैसे निकलेंगे आर्पियम का जो सूत रोता है एन बराबर जो सूत रोता है कटिंग स्पीड बन पॉइंट फाइब इन्टू एक हजार बटे पाई इन्टू डी पाई कमान होगा बाईस बटे साथ साथ जो नीचे का होगा यह पहुच जाएगा पाई इन्टू डी टी है दस का दस हम नीचे लिख देंगे यह पॉइंट हम अटाएंगे तो नीचे जीरो बढ़ जाएगा दो जीरो से हम यह दोस्त दो जीरो उपर की काट देंगे इसके बाद यह बाईस है बाईस को हम दोसे काटेंगे तो ग्यारा आ पहुच दोस्ति आपढ़ पाईस सो पंदरा बटे ग्यारा तो दूस्ति पांद सो पंदरा बटे ग्यारा इसको हम रखेंगे आर्पीम की जगह जो बगल में था इदर फीडिन्टू आर्पीम था पांसो पंदरा बटे 11 तो इधर रखेंगे हम 515 बटे 11 जा हम इसको solve करेंगे तो हमारा इसमें 48 मिनिट और 10 सेकें नांसर आ जाएगा यदि यह question आपको नहाए तो हमें comments में लिख सकते हो आप मैं इसको और अच्छे से photo कीच कर इसको मैं upload कर दूँगा लगा करके तो इस तरीके से आप कर सकते हो इसको next question है इसका next question हमें बताना है दी गई आकरती एक depth micrometer की प्रदसित करती है तो हमें इसमें क्या बताना है भागों का सही क्रिम क्या होगा इसमें हमें सही क्रिम बताना है ratchet, thimble, आधार, lock nut, depth nut depth, rod, or a, क्या लगा, sillew लिखा गया है तो सही क्रिम कैसे बताना है, इंगलिस में देखना पढ़ेगा the correct sequence of part, partों का सही क्रिम बताना है हमें a से, तो दोस्ट जो a है, यह हमारा दिया गया thimble, b के बाद यह दिया, sorry, a ratchet है sorry, a ratchet है, ratchet से हम tight करते है बी नमबर पे दिया यह thimble, तो हम दो से ही मेज करा लेते हैं, जिसमें ratchet औ थिमबल अगर आंगे से दिया होगा, तो यह आंसर हो जाएगा, इसके बाद दिया sillew, तो तीसे नमबर पे है, sillew, तो देख लेते हैं कौन सा ratchet thimble, तो ratchet thimble दो दो में दिया है ratchet thimble, ratchet thimble पहले में भी दिया है, ratchet thimble दूसरे में दिया, ratchet thimble, तीसे में दिया, ratchet thimble चोते में दिया, ratchet thimble, हम आंगे बढ़ना पड़ेगा क्या है तो आंगे देखना पड़ेगा, ratchet thimble, इसके बाद C नमबर c number देखिए हिसमें c number a के बाद b औ P के बाद c तो दोस्त है cवे a c हमें बताना c होता है तो हम देख लेते हैं base किस नबर पर था है तो इस度 है लग देखनार पर देखना sarà किसमें lockingір तेख्रू का मम देख लेते हैं कौन्से आप्षन में दिया है लॉउपनट दोस्ते दिया है हमारा जो लॉउपनट बेस वाले हमारे 3 ओफिसन में बेस था ये बी ओप्षन में तीसरे में बेस था और पर इन 3 में तीन में से यह देखना है कि जो हमारा डी में है वो लॉकनट होना चाहिए तो लॉकनट होना चाहिए जो हमारा डी में इसमें भी लॉकनट दिया है हमारा इसमें भी लॉकनट दिया है और इसमें दिया है इसमें भी हमारा लॉकनट दिया है तो हमें आगे देखना पड़ेग किस ऑप्शन में है a spindle या death rod दोस्त जो death rod दिया है ये चौत वाले में भी दिया है ये बहुत ही question है चौते में भी दिया है और इसमें भी दिया है तो हमें अब भी देखना पढ़ेगा आप एब देखना पढ़ेगा ।ो दोस्त लेइ अप पूरी जानकार होना चाहिए यसे हंदिक इस में भी में दिया है जो सकरार है वर देखिए इसमें वी औप्षन तोड़ा अलग था इसमें वी औप्षन देखिए इसमें आप भी औप्षन में रेचेट दिया है जब यह था थिंबल तो भी अप्सवाइब यह थिंबल तो ये पहले के साफ से ये गलत हो गया दोस्त तो इसलिए हमारा फ़स्ट आए जो सही हो जाएगा पहले मैं देखिए रेचेट है ये औपसं रेचेट है इसमें tack दे रहा है कौन सा सम्रूपता को प्रदर्शित नहीं करता है ब्यक्त नहीं करता है तो दोस्ट सम्रूपता हमें बता नहीं है सम्रूपता होती है जो एक प्रकार की सम्रूपता होती है जो उपर भी और नीचे विश्यम होना चाहिए तो इसमें बताना है कौन सा सम्रूपता को नहीं दर जाते हैं को और टेक्म देख लेते हैं इसमें तो सम्रूपता है इसमें ऊपर नीचे से मैं इसके बाद हम इसमें जाते हैं इसके बाद हम इसमें तोटा सर देखना पढ़ेगा अंको, इसमें भी समरूटता में है। meaning. को तेपरनएस भी इसम अप्षन बीехत है। दो इस तरही किसे question में तोड़ा confusion हो सकता है जो इस परकार का question है इसमें सभी में mirror image बन रहा है उपर उपर उनीचे जो center line रहती है इसमें जो beach की line होती है इसमें beach की line जो center line होती है इसमें सारे में mirror image बन रही है समरूपता देख लीजिए आप एक बार और मैं चेक कर लेता हूँ mirror image में सभी में same ही आ रहा है तो इस तरही को question तोड़ा सारे दिक्कत कर सकते हैं ये तोड़ा examiner की गलती रहती है इसमें आपन कुछ नहीं कर सकते हैं इसका next question है कि इस तंबो को मिलान करें हमें मिलान करना इसमें भी मिलान करना बहुत ही अच्छा है डालोवालोता है तो तो ऐनसर में से मेरी को में बन अच्छा और तो क्या करते हैं लेड टेन औरब्ल में पनबाएर swimming명ुरिक रख गिएग AB आपको जादा दूसरे मिलान करने की ज़रूरत नहीं यदि मानलो आपको गन मेटल नहीं आता है पिटवालो आता ताम आता काश्टान आता है तो चार मेर्स जो भी आपको एक आया को उससे मिलान करके आप इस तरीके से आंसर टीक कर सकते हैं इसके बाद हम एक कोश्चनल लगाना है एक बटे चारंज की भी एच डव्रू टेप का ने ही तूढ आता ही चूडी कार्ना ही थो हमें एक टीडी और लेज्ट ग्यात करने है तो इसका सूत्र आपको या दा ह возможna चाहिए, टीडी और बढबर होता है जो TDS बराव होता है TDS इंटू 7 बटे 8 माइनस 1 बटे 32 एंच होता है यह होता है बिटिस चूड़ी के लिए हम लगा देते हैं TDS 1 बटे 4 1 बटे 4 इंटू 7 बटे 8 माइनस 1 बटे 32 इसके बाद हम इसका गोड़ा करेंगे करेंगे तो यह आजाएगा 7 बटे 32 माइनस 90 1976 करेंगे तो 6 बटे 32 हो जाएगे 6 बटे 32 का ओं कारतेंगे 22 से 22 चै और 2 से नीचे काटेंगे तो 16 आजाएगा तो मारा 3 बटे 16 जो है वोssäह हो जाएगा चछोटी 6 बटे 32 ही दिया है दो सिसमें प्रोब्लम नहीं छेवटे 32 ही हमने निकाल दिया था इसका काट के कारने के बाद तीन वटे 16 आ जाएगा तो हम तीन वटे 16 लगा सकते हैं और उप्शन में छेवटे 32 है तो छेवटे हो जाने है तो इसका कारणे थे Echo актив हो जाएगा से हम साथ rent अंध्यन थ सब्सक्राइब का प्रेअब यह को है इसा हो आंसा हुआ तर्षा झीजरी हो जाता है स्षित बंस और जानते हैं तो इसलिए इसका एंसाथ स्थोम रने थे भी चहते हैं होता है यह 45 डिग्री रहता है इसके बाद नेक्स कोशन है महीन थ्रड को दर्साया यह एक विशेश थ्रड में प्रयोग होते हैं तो जो दोस्त है लिखा है यह महीन थ्रड के लिए यूज होता है तो जो हमारी थ्रड रहती है है यह और सब्सक्राइब यह असानी से लग जाती है तो देख लिए जाए मिचीस क्या धिया ओप्चिन जाना है तो आतर ट्रड आप खी Resident के लिए उरस की ना जान्या म αक्राइब यह क्ति यह कि कि जब अनप्रकार की चूडियां उपलाब दना हो तो दोस्त इस प्रकार की थ्रड़ का उप्योग करते हैं ऐसा नहीं है फाइन थ्रड़ का उप्योग कहीं भी हम नहीं कर सकते हैं इसके बाद है जब कोर्स पिछ की चूड़ी उपलाब दना हो दोस्त ऐसा नहीं है कोर्स प सायतास निकली की धातु की मात्रा क्या होती है तो दोस्तों रीमिंग करीमर का जो एलाउंस होता है वो 0.02 minimum होता है और 0.15 maximum होता है इसको बता देते हैं इसके दो एलाउंस होते हैं एक होता है 0.1 से 0.15 तक और दूसरा एलाउंस होता है वो 0.02 से 0.05 तक तो इसमें देख साधान कार के लिए हो तो बड़ा से बड़ा 0.5 होता है इसलिए इसने जो साधान कारों वाला और बड़ा से बड़ा दोनों दे दिये तो 0.02 से 0.15 आप चाहें तो पूरी रेंज याद कर सकते है छोटा से छोटा और बड़ा से बड़ा इसका next question है इसका next question image कराने का image कराने में बहुत अच्छा रहता है एक चक है जो A60, J6, B के स्थम्मों को मिलान करें तो इसमें मिलान करना है देख लीजिए इसमें others चक तो इसमें others चक को इंगलिस में देख लेते हैं image the column for standard wheel standard wheel को हमें मिलाना है जो हमारा grinding wheel होता है इसमें चक लिखा है दोस्त चक नहीं है लेकिन दोसस में दिक्कत आ गया है बन का सी जो दिया है वो दो अप्सन में दिया गया है बन का सी तो हमें एक और मैच कराना पड़ेगा हमने तो फिर मैच कराई लिया है जो हमारा 60 है वो ग्रेन साइज है जो हमारा 60 दिया है जो हमारा 60 दिया है जो हमारा ग्रेन साइज है तो ग्रेन साइज मेच कराना है टू का बी टू का बी हम लेख लेते हैं दो अप्सन में टू का बी टू का बी एक बड़ और करते हैं मैं गड़ बड़ हो रहा है टू का बी करना है, 2 का P, 60 जो है वो ग्रेंe साइज है, छलो इसमें दिक्त होरा, तो एक और मैंस करा लेते हैं, जो जो जाए, ग्रेयड होता है, जे जो होता है दोस्ति ग्रेड होता है जो जे लिखा है ये ग्रेड होता है बॉन्ड के पकड़ने की चमसे तो जे होता है ग्रेड तो इसमें हमारा लगाना है जो जे है थार्ड का ए थार्ड का ए जो है थार्ड का ए तो थार्ड का ए तो किसी पहले वाले ओप्सन में दिया ह दोस्त इस तरीके से answer गड़बड हो रहा है मैं इसको अपने तरीके से बता देता हूँ तो इसको मैं match कराता हूँ A का का होगा B का क्या होगा A B C D जो A grade होगा grade का होगा third A का third answer होगा एक grade grain side जो होगा वो two answer होगा और जो type of every ship every ship का प्रिकार जो होता है वो one answer होगा और जो number of structure वो इसका होगा fourth answer तो ये answer हमें match कराना है अब किसमें match कर एक का 3 A का 3 तो पहले में दिया है B का 2 दिया है C का 1 तो इसमें कोई भी answer match नहीं कर रहा है A का 3 B का 2 C का 1 D का पूर होगा तो इस तरीके से question wrong हो जाता है इसका answer जो होगा A का 3 B का 2 C का 1 और D का पूर होगा तो दोस्त एड़ा है हमारे 100 question इन question में कहीं भी दिक्कत हो सकती है क्योंकि जो examiner बनाता है वो अपनी दृष्टी से question बनाता है दोस्त तो यदि दोस्त आपको किसी question problem है तो आप हमारे description में भी आप हमारे comment box में लिख सकते हैं और description box से हमारे और दूसरे वीडियो भी देख सकते हैं और यदि आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को like करें, share करें और हमारे channel को subscribe जरूर करें, okay bye bye